Hello guys, welcome to Star Study Point. स्वागत है आप सबका इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लास ट्वेल्व वालों के लिए केमिस्ट्री का, या दोस्तों केमिस्ट्री का काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर है। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा बिना स्किप किए हुए। अगर आप भी दोस्तों क्लास ट्वेल्व के छात्र हैं, आगामी बोर्ड परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, ताकि इसी तरह का जैसे ही नया वीडियो लेकर आऊँगा तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा दोस्तों, ठीक है। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करना। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे डालूंगा दोस्तों, जहां से आप लोग को हर सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव देखने को मिल जाएंगे, इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों छात्रों के लिए। जो छात्र इंग्लिश मीडियम के है दोस्तों वो चैप्टर वाइज जाके प्रैक्टिस सेट कर सकते हो वेबसाइट के माध्यम से, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। फिजिक्स और केमिस्ट्री का आ चुका है दोस्तों, और जल्द से जल्द बायोलॉजी का भी आ जाएगा और मैथमेटिक्स का भी, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन केमिस्ट्री का, कि सोना धातु जो एयू है दोस्तों का ऑक्सीडेशन नंबर होता है, ऑक्सीकरण संख्या बोला जा रहा है सोना का, तो ये प्लस वन होता है दोस्तों, तो याद रखिएगा एक का वो गम है गोंद, आपका सही उत्तर दो का बी। तीन नंबर है दोस्तों कि निम्नलिखित में से सबसे शक्तिशाली ऑक्सीकारक पदार्थ कौन है? और स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडेशन यहाँ पे पदार्थ बोला जा रहा है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो ये हो जाता है दोस्तों आपका एफ टू, ठीक है, फ्लोरीन। तो सही उत्तर यहाँ पे तीन का ए। अब चार नंबर है कि निम्नलिखित में से किसकी आकृति चतुष्फलक होती है? चतुष्फलक, तो चतुष्फलक जो होता है दोस्तों वो होता है आपका P D C L four के पावर टू माइनस, ठीक है, यही आपका आकृति जो है इसका चतुष्फलक होती है, ठीक है। तो चार का सही उत्तर आपका सी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पाँच नंबर। ये पाँच जो नंबर है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मतलब टी हाफ का मान यहाँ पे पूछा जा रहा है आपका कि प्रथम कोटि रिएक्शन के लिए टाइम पीरियड ऑफ हाफ, मतलब हाफ टाइम पीरियड का मान जो होता है वो कितना होता है, तो जानते होंगे दोस्तों zero point six nine three upon K होता है। तो याद रखिएगा ये डायरेक्ट फार्मूला भी है दोस्तों, तो पाँच का बी। छः नंबर देखते हैं कि फैराडे का विद्युत अपघटन नियम निम्नलिखित निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? क्या क्वेश्चन है कि फैराडे का विद्युत अपघटन नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट के समतुल्य भार से, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे छः का डी। सात नंबर देखते हैं दोस्तों कि सिनेबार कहा जाता है, ये सिनेबार जो कहा जाता है दोस्तों ये एच जी एस को कहा जाता है, तो याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आठ नंबर है कि परमाणु द्रव्यमान बराबर होता है एटॉमिक वेट, यहाँ दोस्तों एटॉमिक वेट बराबर क्या होता है दोस्तों आपका?
मास या फिर एटॉमिक वेट, जो परमाणु के न्यूट्रॉनों की संख्या होती है और प्रोटॉनों के संख्या के योगफल को हम लोग परमाणु द्रव्यमान बोलते हैं, ठीक है, आठ का सी। नौ नंबर देखते हैं दोस्तों कि बिना बुझे हुए चूना को जब जल में डाला जाता है तो अभिक्रिया होती है। क्या क्वेश्चन है कि बिना बुझे चूना को जब जल में डाला जाता है तो किस प्रकार की अभिक्रिया होती है दोस्तों? तो ये होता है आपका ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो याद रखिएगा नौ का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दस नंबर, डी ऑर्बिटल का आकार होता है। दस नंबर है कि डी ऑर्बिटल का जो आकार होता है वो किस तरह का होता है? तो वो डबल डम्बेल होता है दोस्तों। तो सही उत्तर यहाँ पे दस का सी। ग्यारह है कि कपड़ा धोने का सोडा होता है, कपड़ा धोने का सोडा या फिर वॉशिंग सोडा, ठीक है, वो N A two C O three होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन है, N A two C O three into ten H two O, एगो में है into five H two O, एगो में है सिंपल। इसका जो सही फार्मूला होता है दोस्तों वो होता है N A two C O three into ten H two O. अगर ये इस तरह से दिया रहे तो समझो ये ऑप्शन होगा, अगर इस ऑप्शन में ये दोनों हटा दिया जाता, सिर्फ ये ऑप्शन रहता तो ये हो जाता, लेकिन यहाँ पे into ten H two O है, ये आपका ओरिजिनल फार्मूला हुआ इसका, ठीक है। तो ग्यारह का ए हो जाएगा N A two C O three into ten H two O. Next question देखते हैं बारह नंबर दोस्तों, बताया जा रहा है कि क्षारीय मृदा धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है। क्या क्वेश्चन है कि क्षारीय मृदा धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है दोस्तों वो आपका हो जाएगा एन एस टू, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे बारह का ए। तेरह नंबर देखते हैं कि बुझा हुआ चूना, क्या क्वेश्चन है कि बुझा हुआ चूना है, चूना का रासायनिक सूत्र, तो सही उत्तर यहाँ पे सी ओ एच का होल टू। अब चौदह नंबर है दोस्तों कि बाह्यतम विन्यास थ्री डी सिक्स और फोर एस टू ये किस मतलब तत्व एलिमेंट का यहाँ पे बाह्यतम विन्यास में इतने इलेक्ट्रॉन रहते हैं दोस्तों, इस तरह से थ्री डी सिक्स और फोर एस टू। तो यहाँ पे सी ए जिंक और मैग्नीशियम ये और कॉपर, ठीक है। तो इस ऑप्शन में ये कोई भी ऑप्शन नहीं है दोस्तों, ठीक है। इसका जो आंसर होगा वो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे दूंगा, या फिर आप लोग जानते हैं तो कमेंट जरूर करना, ठीक है। बाह्यतम विन्यास कौन से एलिमेंट के बाह्यतम कक्षा में रहते हैं इस तरह से थ्री डी सिक्स और फोर एस टू। पंद्रह है कि बोरेक्स का रासायनिक नाम क्या है। तो बोरेक्स जो होता है दोस्तों, सुहागा जिसको बोलते हैं, उसका जो रासायनिक नाम होता है दोस्तों वो होता है सोडियम टेट्राबोरेट। तो सही उत्तर यहाँ पे पंद्रह का ए। सोलह नंबर है कि बोरॉन विकर्ण संबंध जो दर्शाता है वो किसका दर्शाता है, मतलब किससे? तो बोरॉन विकर्ण जो संबंध दर्शाता है दोस्तों वो दर्शाता है आपका सिलिकॉन से। तो सही उत्तर यहाँ पे एस आई से। सत्रह है कि ऊष्मा और विद्युत का अच्छा चालक है, तो ऊष्मा और विद्युत का जो अच्छा चालक है दोस्तों वो है आपका ग्रेफाइट। तो सही उत्तर यहाँ पे सत्रह का सी।
अठारह देखते हैं कि निम्नलिखित अपरूपों में कार्बन का सर्वाधिक प्रतिशत जो अधिकतम होता है वो किस में होता है दोस्तों? तो वो होता है आपका यहाँ पे ग्रेफाइट में ही, तो से उत्तर यहाँ पे अठारह का सी। उन्नीस नंबर है, बताया जा रहा है कि हीरे में कार्बन का जो संकरण है, हाइब्रिडेशन है, वो बताना है दोस्तों, तो वो हो जाता है आपका एस पी थ्री, तो से उत्तर यहाँ पे उन्नीस का ए। बीस है कि कार्बनिक यौगिक में तत्व उपस्थित होना चाहिए, क्या क्वेश्चन है? और नाइट्रोजन। तो कार्बनिक यौगिक में जो तत्व उपस्थित होना चाहिए वो कार्बन होना चाहिए, तो सही उत्तर यहाँ बीस का बी। इक्कीस है कि श्रृंखलन गुण सबसे ज़्यादा होता है, तो श्रृंखलन गुण जो होता है दोस्तों वो आपका होता है कार्बन में, तो सही उत्तर यहाँ पे इक्कीस का बी। बाईस नंबर देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है स्नेही अभिकर्मक है किसका, तो ये बी एफ थ्री का, तो सही उत्तर यहाँ पे बाईस का ए। तेईस नंबर है कि एल्कीन निम्नलिखित में से कौन अभिक्रिया देती है, एल्कीन, तो एल्कीन जो देता है दोस्तों वो देता है आपका योगात्मक अभिक्रिया, तो सही उत्तर यहाँ पे तेईस का ये भी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताया था। चौबीस है कि कार्बन कार्बन एकल बॉन्ड की जो लंबाई होती है वो कितना एंगस्ट्रॉम के बीच में होता है दोस्तों, यहाँ पे कार्बन कार्बन एकल बॉन्ड की लंबाई, तो ये होता है दोस्तों आपका वन पॉइंट फाइव फोर एंगस्ट्रॉम, तो सही उत्तर यहाँ पे सी। कार्बन का जो संयोजकता है मतलब वैलेंसी है दोस्तों, वो आपका यहाँ पे कार्बन का जो वैलेंसी होता है वो आपका यहाँ पे होता है चार, तो सही उत्तर यहाँ पे पच्चीस का डी। छब्बीस है कि कार्बनिक ठोस की शुद्धता का जो लक्षण होता है वो क्या है दोस्तों, तो कार्बनिक जो सॉलिड होता है ठोस की शुद्धता का जो लक्षण है वो आपका यहाँ पे गलनांक है, तो सही उत्तर यहाँ पे छब्बीस का बी। सत्ताईस है कि समुद्री जल में पाए जाने वाला जो तत्व है वो कौन सा तत्व है दोस्तों, समुद्री जल में पाया जाने वाला, तो उसका नाम है आपका आयोडीन, समुद्री जल में जो पाया जाता है आयोडीन। सीएनजी में मुख्य रूप से होता है, तो सीएनजी में जो मुख्य रूप से होता है दोस्तों वो मीथेन होता है, तो सही उत्तर यहाँ पे अट्ठाईस का ए। दोस्तों हम लोग यहाँ पे एक से अट्ठाईस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किए और ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन थे दोस्तों। उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को काफ़ी सारी जानकारी मिली होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना और इसी तरह के और वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वेबसाइट और मोबाइल ऐप का, जहाँ से आप लोग को हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम छात्रों के लिए ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का आंसर क्वेश्चन मिल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों किसी और वीडियो के।